नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिलन और हेल्प Box में आप सभी का स्वागत है। तो मेरा ये रेडमी का फ़ोन है और मेरा फ़ोन में ये प्रॉब्लम था कि आप सपोज़ यहाँ पर एक फॉर्म है, इस फॉर्म में मैं कुछ काम कर रहा हूँ, फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ या दूसरा कुछ ऐप्स में काम कर रहा हूँ। सपोज़ इस फॉर्म का ही मैं बात कर लेता हूँ, इस फॉर्म में कुछ काम कर रहा हूँ, तो इसके बाद इस फॉर्म का फिलअप करने के बीच में हमको दूसरा कुछ काम आ गया और हमको ये फॉर्म बैक करना पड़ा। तो बैक करके कुछ दूसरा कुछ मैंने काम किया। उसके बाद फिर से जब मैं इस ऐप्स पे या मतलब ब्राउज़र पर रिटर्न आता था तो पूरा जो पेज है वो रिफ्रेश होके पहले जैसा आ जाता था, तो ब्लैंक फॉर्म आ जाता था, ठीक है, मतलब ये ऑटो रिस्टार्ट हो जाता था। तो अभी ये प्रॉब्लम नहीं है, मैंने सॉल्व कर लिया है। तो कैसे आप भी, आपका मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम आ रहा है, रेडमी का या दूसरा किसी भी कंपनी का हो, कि पेज ऑटो रिस्टार्ट हो रहा है, ऐप ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो जा रहा है, आप जब बैक कर रहे हैं, बैक करने के बाद फिर से रिटर्न आ रहा है तो ऑटोमेटिक पेज रिफ्रेश या रिस्टार्ट हो रहा है, तो इस तरह का प्रॉब्लम आप भी सॉल्व कर सकते हो। तो आप क्या कर सकते हैं, मेरा तो प्रॉब्लम ये सॉल्व हो गया है। तो मैंने कस्टमर केयर से भी फ़ोन किया था तो वो लोग कुछ सॉल्यूशन नहीं दे पाया, लेकिन मेरा गांव का एक भैया है वो हमको ये सॉल्यूशन दे दिया कि आप ऐसा कीजिए काम कर जाएगा। तो मैंने काम हंड्रेड परसेंट काम किया। तो कैसे आप भी ये कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको मोबाइल का जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर ऐप apps में, ठीक है। तो apps में जाने के बाद मैनेज apps, ठीक है। और उससे पहले इस, अगर इस तरह का हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। तो और वीडियो को अंत तक देखते रहिए, आपको पूरा पता चल जाएगा, बीच में छोड़ के जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो उसके बाद apps में जाने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर में सर्च में जा, जाके सर्च करना है system launcher, S O I S T E M system launcher, ठीक है। तो यहाँ पर होता ये प्रॉब्लम इसलिए होता है कि सिस्टम लॉन्चर में जितना भी ए, मतलब जंक फाइल जम जाता है, ठीक है, तो इसलिए ये प्रॉब्लम होता है। तो इस जंक फाइल को हटाना है, और भी है उस पर भी हटाना है। तो जंक फाइल जब क्लियर हो जाएगा तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर जाके नीचे क्लियर डेटा करना है। अगर आप दूसरा मोबाइल है तो मोबाइल में दूसरा सिस्टम में आएगा, मतलब आप ढूंढिए कहाँ पर क्लियर डेटा है जंक फाइल मतलब सिस्टम लॉन्चर में, और जाकर वो क्लियर डेटा कर देना है, ओके कर देना है। ये क्लियर डेटा करने पर आपका मोबाइल का जो डेटा है, जो इन्फॉर्मेशन है, कुछ भी डिलीट नहीं होगा। सिर्फ ये सिस्टम लॉन्चर का जो डेटा है वो डिलीट होगा, उससे आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। ये सिर्फ सिस्टम लॉन्चर का है, आपका कुछ डेटा डिलीट नहीं होगा, फोटो वीडियो नंबर कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ठीक है। जैसा था वैसा ही रहेगा आपका, सिर्फ सिस्टम रिफ्रेश थोड़ा रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। और सिस्टम लॉन्चर के बाद आपको नीचे जाके फिर से आपको सर्च करना है system M I U U I, अगर रेडमी का है तो सिर्फ आप यू आई लिख के सर्च कीजिए, आ जाएगा सिस्टम यू आई, ठीक है। सिस्टम यू आई में आपको जाना है, यहाँ पर भी क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच करने के बाद ओके करना है।
तो ये भी रिफ्रेश हो जाएगा। ये सिर्फ ये दोनों आपको जो apps है इसका डेटा क्लियर जब आप कर देंगे तो आपको सिस्टम का जो प्रॉब्लम था, मैंने जो बताया कि ऑटोमेटिक पेज रिफ्रेश हो रहा है या ऑटोमेटिक जो प्रॉब्लम रिफ्रेश रिस्टार्ट हो रहा है, ठीक है, रिस्टार्ट मतलब जो apps रिस्टार्ट हो रहा है या मतलब फिर से नया फॉर्म ओपन हो जा रहा है ना, तो ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं हो जाएगा तो मेरा गारंटी हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। मैंने दो तीन मोबाइल में ट्राई किया, ये सेम प्रॉब्लम था तो ये सॉल्व हो गया। तो मेरा जो मॉडल है वो रेडमी का वाई टू मॉडल है, वाई टू मॉडल, तो ये प्रॉब्लम मेरा इसमें सॉल्व हो गया है हंड्रेड परसेंट। तो आप भी ट्राई कीजिए और इस तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उससे पहले और एक बात जो मैंने बताया ना भूल गया था, आ, ये सब करने के बाद आपको एक सिस्टम मोबाइल जो है उसको रिस्टार्ट करना है, मतलब आपका जो मोबाइल को बंद करके चालू करना है, ठीक है, मतलब स्विच ऑफ करके ऑन करना है या रिस्टार्ट करना है। तो उसके बाद ये सिस्टम हंड्रेड परसेंट काम करेगा। उसके बाद आप ट्राई कीजिए, आपका पेज रिफ्रेश नहीं होगा, ये मेरा गारंटी है। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.